नमस्कार। बच्चों, पिछली वीडियो में हमने पाठ पढ़ा साइगा के ग्रह पर। आज मैं पाठ से संबंधित प्रश्न उत्तर आपको करवाऊँगी। मौखिक प्रश्न में पहला प्रश्न है, लड़की की उम्र कितनी थी? उत्तर है, लड़की की उम्र लगभग 12-13 वर्ष थी। दूसरा प्रश्न है, लड़का कैसे शहर की कामना कर रहा था? उत्तर है, लड़का एक ऐसे शहर की कामना कर रहा था जहाँ प्रदूषण न हो। लड़की ने अपना नाम क्या बताया? लड़की ने अपना नाम S G one nine zero nine nine बताया। खाने की प्लेट में कैसी गोलियाँ रखी हुई थी? उत्तर है, खाने की प्लेट में सुनहरी, हरी, लाल और नीली गोलियाँ रखी हुई थी। बच्चों, इसके बाद लिखित प्रश्न है। लिखित प्रश्न जैसे पहला प्रश्न है, सही का उत्तर आपने लगाना है। तीन आपको विकल्प दिए हुए हैं। लट्टू जैसी आकृति वास्तव में क्या थी? धरती, कालयान या ग्रह? तो ये थी कालयान। सही उत्तर है कालयान। साइगा के ग्रह पर हवा कैसी थी? स्वच्छ ताजी, सुगंधित या स्वच्छ ताजी और सुगंधित? तो सही उत्तर है स्वच्छ ताजी और सुगंधित। प्रश्न नंबर तीन है इसका। प्रश्न नंबर दो है हाँ या नहीं में उत्तर दीजिए, ये आप स्वयं कीजिए। और अगला प्रश्न नंबर है तीन। प्रश्न नंबर तीन में एक गद्यांश दिया हुआ है। इस गद्यांश को आप ध्यान से पढ़िए और उसके नीचे प्रश्न दिए हुए हैं। इन प्रश्नों के उत्तर मैं आपको बता देती हूँ। तो पहला प्रश्न है क, धरती पर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने का क्या कारण था? इसका उत्तर है, धरती पर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने का कारण प्रदूषण था। मानव ने कब दूसरी दुनिया बनाने की ठानी? उत्तर है, जब मानव सभ्यता का विनाश होने को था तब मानव ने दूसरी दुनिया बनाने की ठानी। प्रश्न नंबर ग है, मानव ने किस प्रकार का अंतरिक्ष यान बनाया? उत्तर है, मानव ने प्रकाश की गति से चलने वाला प्रकाश यान बनाया। मानव किस प्रकार के ग्रहों पर जाकर बस गया था? प्रश्न नंबर घ है, मानव किस प्रकार के ग्रहों पर जाकर बस गया था? इसका उत्तर है, मानव ऐसे ग्रह पर जाकर बस गया था जहाँ जीवन फल फूल सके। अब दीर्घ प्रश्न उत्तर हैं, प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार का का है, हवाई कार से ग्रह कैसा दिखाई दे रहा था? उत्तर है, हवाई कार से पृथ्वी पर सड़कें कांसी चमक रही थी, विचित्र आकार प्रकार के वृक्ष दिखाई दे रहे थे, जिन पर लटके फल रंगीन जुगनों की तरह चमक रहे थे और कई वृक्ष संगीत सुना रहे थे। प्रश्न नंबर ख है, साइगा के ग्रह को धरती माँ की बड़ी बहन क्यों कहा गया? इसका उत्तर है, साइगा का ग्रह पृथ्वी से लगभग 20 प्रकाश वर्ष ग्लीज 581 सी डेढ़ गुना बड़ा और पाँच गुना भारी है। इसलिए उसे धरती माँ की बड़ी बहन कहा जा कहा गया है। प्रश्न नंबर ग है, साइगा का ग्रह पृथ्वी के ग्रह से कैसे भिन्न था? इसका उत्तर है, साइगा के ग्रह पर न हथियार हैं, न परमाणु परीक्षण होते हैं, न युद्ध है और न ही प्रकृति का शोषण है। वहाँ पर पानी और हवा भी शुद्ध है, इसलिए साइगा का ग्रह पृथ्वी के ग्रह से भिन्न है। प्रश्न नंबर घ है, दुकानों में किस प्रकार का अनोखा सामान भरा हुआ था? इसका उत्तर है, दुकान में अनोखा चश्मा था। उसे पहनते ही सामने वाले के मस्तिष्क में उठती विचार तरंगे पढ़कर उसकी मन की बात समझी जा सकती थी। रंगीन तकिए थे जिन पर सिर रखकर सुहावने सपने आते थे। तो बच्चों, ये तो थे प्रश्न उत्तर और भाषा बोध का कार्य आप अपनी किताब में स्वयं से कर लीजिए भाषा बोध, और इन प्रश्न उत्तर को आप अपनी हिंदी की नोटबुक में नोट कीजिए। धन्यवाद।